सवा सौ करोड़ जनता अच्छे दिनों का इंतजार करते करते सौ दिन बैठी है। ये भी कह सकते हैं कि अभी तो सौ ही दिन गुजरे हैं, BJP के नेता ऐसा ही बोलेंगे। कई खास मेहमान हमारे साथ इस चर्चा में जुड़ रहे हैं। modi की पहली परीक्षा, हम बात करेंगे उन चार राज्यों की जहां पर चुनाव होने वाले हैं, क्योंकि बाई इलेक्शन एक तरफ, लेकिन जिन चार राज्यों में चुनाव होने वाले हैं वो एक अहम परीक्षा के तौर पर अब सामने है इस सरकार के सामने। चार राज्यों में जहां चुनाव होने वाले हैं, Maharashtra, Jammu Kashmir, Haryana, Jharkhand, वहां पर पहुंचने की कोशिश करते हैं। Dharmendra Pradhan जी पेट्रोलियम मंत्री हैं और अभी अभी दो दो बार खुशखबरी लाए हैं लोगों के लिए, कुछ कीमत घटाकर घटी है, हालांकि वो अलग मुद्दा है कि डीकंट्रोल्ड है प्राइसेस। लेकिन Dharmendra Pradhan जी, इन चार राज्यों में से कितने राज्यों में आप हथिया पाएंगे, क्योंकि ये बहुत महत्वपूर्ण है, महंगाई और ऐसे तमाम मुद्दे हैं जो शायद जनता उसको लेकर बहुत खुश ना हो, तो इन सौ दिनों में जो कुछ किया है वो चार राज्यों को पाने में कितना काम आएगा?
देखिए, चुनाव कोई जुआ नहीं होती है, वो रणनीति होती है और जन आस्था की अपने तरीके का प्रकटीकरण होती है। खुश है कि नहीं है ये आप प्रजातंत्र हैं, आप विवेचना करने के लिए, आपकी समीक्षा के लिए हम शुक्रिया करते हैं आपको।
Sanjay Nirupam जी, Maharashtra पर पहुंचते हैं क्योंकि Maharashtra की राजनीति से Sanjay Nirupam जी बहुत जुड़े हुए हैं। NCP और NCP का बार बार आपका बाह मरोड़ना, जिस तरह से परिस्थिति वहां पर बनी हुई है, तो दिल्ली में जो हश्र हुआ, तमाम जगहों पर हुआ, Maharashtra में बेचैनी है इस वक्त कांग्रेस में?
नहीं, जहां तक कांग्रेस और NCP के गठबंधन से जुड़ी बात है उसको लेकर के ऐसी भी कोई खास बेचैनी नहीं है। अगर बेचैनी है तो मीडिया में ज़्यादा है। पंद्रह वर्षों से हम साथ साथ वहां पर हैं और आने वाले दिनों में भी साथ साथ रहेंगे, ऐसा मेरा विश्वास भी है और ऐसी मेरी जानकारी भी है। रह गई बात आप चुनावों के दृष्टिकोण से अगर जानना चाह रही हैं आप, तो सौ दिन जो नरेंद्र modi जी की सरकार को हुए हैं, उस सौ दिनों में जो वादे करके आए थे उन वादों को लेकर के एक प्रकार का मोहभंग पैदा हुआ है लोगों के दिलो दिमाग में। उसका नतीजा सामने है। नरेंद्र modi जी के प्रधानमंत्री बनते ही लगभग एक महीने के अंदर पहली बार उपचुनाव हुए उत्तराखंड में, तीनों सीटें कांग्रेस जीत के आई। अभी लगभग अठारह सीटों पे उपचुनाव हुए, वहां पर भी यूपीए को एक मेजोरिटी मिलती है। तो कहीं ना कहीं महंगाई और खासकर महंगाई और कालाधन, इन दो मुद्दों के ऊपर, क्योंकि इन दो मुद्दों के ऊपर चुनाव प्रचार बहुत सरगर्म हो गया था, इन दो मुद्दों के ऊपर सरकार नरेंद्र modi जी को प्रधानमंत्री बनाया गया, एक नई सरकार लाई गई, लेकिन दोनों मुद्दों पे ये सरकार फेल हुई है और इसका नतीजा कम से कम उपचुनावों में दिख रहा है।
सुले हों, शरद पवार जी हों, डीपी त्रिपाठी जी हों, प्रशंसा तक कर देते हैं modi जी की, उन पर भी असर दिख जाता है modi जी का। तो ये क्यों करते हैं, जानबूझ के कांग्रेस को परेशान करने, या फिर वाकई आप जानते हैं कि Maharashtra में शायद मुस्लिम मतदाता निर्णायक नहीं है, इसीलिए आप ये करते हैं?
नहीं, बिल्कुल ऐसी बात नहीं है। देखिए, NCP का जहाँ पर वो अच्छा काम करेंगे वो अच्छे हैं, लेकिन आंख मूंद करके ना हम उनको समर्थन करेंगे ना विरोध करेंगे। हमने पहले दिन से ये कहा है कि हम उन विरोधी दलों में नहीं हैं जो आंख मूंद करके विरोध करते हैं, सिर्फ विरोध के लिए विरोध करते
लेकिन आप पर KS Tyagi जी आरोप है कि आप आंख मूंद कर modi को बुरा कहते हैं।
आपका आरोप सही है, लेकिन ये साफ सुथरे रहते हैं उसका भी हम विरोध करेंगे ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन जो प्रायोरिटीज़ हैं, अब जैसे कभी आज़ादी के बाद नहीं हुआ कि पश्चिम यूपी के किसान ने आत्महत्या की हो। ये पहला मौका है कि चीनी मिल मालिकों पर 6000 करोड़ रुपए उत्तर प्रदेश के किसानों का बकाया है पिछले साल का, और अब 2 अक्टूबर से फिर जो है चीनी मिलें फिर खुलने वाली हैं। केंद्र की सरकार ने सिर्फ 10 रुपये बढ़ाए हैं, जबकि हमारे मित्र प्रधान जी की पार्टी ने पूरे चुनाव में कहा था, इनका घोषणा पत्र मेरे पास रखा है कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस प्लस 50% किसानों को लाभकारी मूल्य देंगे।
प्रधान साहब,
मूल सवाल ये है कि किसानों को पैसा बकाया राशि मिलना कि नहीं मिलना, उसके लिए पिछले तीन महीने में जो हर कदम कोशिश करना चाहिए हमने किया है।
अच्छा, शक्कर के भाव कम होने चाहिए, ये चुनाव प्रचार के दरमियान एक बड़ा मुद्दा था। और जब शक्कर का भाव कम करने का विषय आया तो आपने शक्कर का भाव कम करने के नाम पे शुगर मालिकों को, शुगर फैक्ट्री के मालिकों को एक तो चार पांच हजार करोड़ रुपए देते हैं, ये कह के कि आप किसानों को पैसे दो, किसानों को एक पैसा नहीं मिला, ये विषय रख रहे हैं त्यागी जी। और दूसरा, आप शुगर का जो एक्सपोर्ट प्राइस है उसको बढ़ा देते हैं, मिनिमम एक्सपोर्ट प्राइस फिक्स करते हैं, जिसकी वजह से सस्ते शुगर नहीं आ पा रही है। ये एक विषय है। एसआईटी के संदर्भ में जो प्रधान साहब ने कहा, आप अपना चुनाव प्रचार का वादा याद करिए। नरेंद्र modi जी और राजनाथ सिंह जी ने वादा किया था कि मुझे सत्ता दो, सौ दिन में काला धन लेके आ जाऊंगा। सौ दिन में एसआईटी बनाने का वादा नहीं था आपका। एक छब्बीस मई को आपकी सरकार ने ओथ लिया है, इकतीस मई लास्ट डेट थी सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की कि बिफोर इकतीस मई आपको एसआईटी बनानी बनानी है। तो आपने कोई मेहरबानी नहीं की, आप एसआईटी बना करके ज्यादा से ज्यादा सुप्रीम कोर्ट को संतुष्ट कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने आपको वोट नहीं दिया, आपको वोट दिया इस देश की जनता ने, और देश की जनता ने इस उम्मीद में वोट दिया था कि आप आएंगे तो काला धन लाएंगे। पूरी जनता को भूल जाओ, कम से कम बाबा
लेकिन दस, दस बरस आपने ऐसे ही निकाल दिए।
देखिए, ये एक विषय है कि आपने, आपको कौन पिछले तीन साल मेहरबानी करने में रुकवाया था?
रामदेव को तो याद करिए। अच्छा, ये बार बार प्रधान जी एक मिनट
हमारे सामने हम संजय भाई, संजय भाई आप भी बात को थोड़ा प्रतिपक्ष को भी सुनिए, मौका भी दीजिए बात करने का।
अब प्रतिपक्ष में आप नहीं हैं।
अगर अ, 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 नहीं, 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 आपके इस तर्क का, इस तर्क का आप, आप शब्दों में, मैं हिंदी भाषाभाषी इलाका से नहीं आता हूं,
अब सत्ता
नहीं, सही है, आप, आप बोलिए।
अगर मेरे हिंदी को लेकर आप अन्यथा करोगे ये क्षमा चाहता हूं।
नहीं नहीं नहीं, मैं
मूल विषय है कि उस दिन हमारे भारत सरकार के सामने ये भी ऑप्शन था, हम डेट एक्सटेंड कर सकते थे। आपने पिछले तीन साल से उसकी निर्णय के ऊपर आप बैठे थे, हमने हिम्मत दिखाई, हमने पहला निर्णय किया हम एसआईटी गठन करेंगे।
हम उसमें पूरा तह तक जाएंगे, दूध का दूध पानी का पानी निकालेंगे। हमने कदम उठाया, आपने तीन साल कदम नहीं उठाया था।
मैं मैं प्रधान जी, एक मिनट,
इसके इसके लिए इसके लिए सरकार ने कोई समय निश्चित किया होगा ना कि एक साल छः महीना कितने दिनों के अंदर या ये आपका काम पूरा होगा, कुछ अंदाज़ा है?
देखिए वो, वो तो सुप्रीम कोर्ट खुद ही मॉनिटरिंग कर रहा है उसको।
देश को बताएंगे आप?
उसमें इस, इस, ये शर्त था कि सुप्रीम कोर्ट मॉनिटर्ड एसआईटी होगी।
तो चुनाव में वादा करते समय सुप्रीम कोर्ट की मॉनिटरिंग याद नहीं थी आपको?
देखो, आपको चुनाव की बात मत जाइए संजय भाई, चुनाव, चुनाव में हमने जो आप, आप, आपको मैं, मैं, मैं स्वाभाविक हम आप, आपको आपकी पीड़ा में समझ सकता हूं।
अरे चुनाव की बात नहीं जाएंगे, आपको वोट ही लोगों ने उस आधार पे दिया, आपको लोगों ने। प्रधान साहब एक मिनट, प्रधान साहब एक मिनट, प्रधान जी
चुनाव आपको एक डरावना सपना दिखता अभी भी।
ना, ठीक है ना, हमारे लिए डरावना सपना है,
हमने जो, हमने जो प्रतिबद्धता किया था, पहला निर्णय काला धन इस देश में वापस आए, जो विधि संबंध उस कानून को हमने, उस कदम को हमने उठाया है।
ठीक है, हम चुनाव हार गए, हमारे लिए डरावना सपना है, मान लिया, लेकिन आपने लोगों को बहुत खुशनुमा सपना दिखाया था और वो सपने तो चकनाचूर हो रहे हैं।
सुनहरा।
आप कह रहे हैं कि चुनाव में जो बोला, एक मिनट, आपने बोला चुनाव में हमने जो बोला उस पर मत जाइए।
ये जनता को तय करने दीजिए, आप जज मत बनिए।
साहब लोग वोट देते हैं नरेंद्र मोदी जी के भाषण पे, लोगों ने वोट दिया BJP के मैनिफेस्टो पे, लोगों ने वोट दिया राजनाथ सिंह जी के वादे पे, और आज आप कहेंगे कि सुप्रीम कोर्ट तय करेगा, फिर आप नहीं, फिर आप स्वीकार करिए प्रधान साहब, आप स्वीकार करिए।
अगर आपको, आप, आप संजय भाई, संजय भाई, अगर आपको सत्य दिखने के लिए, आप सत्य दिखने के लिए अक्षम हो तो मैं दुखी हूं, उसके लिए मेरे पास कोई उत्तर नहीं है।
नहीं प्रधान साहब, नहीं नहीं प्रधान साहब, प्रधान साहब, प्रधान साहब, एक एक मेरा रिक्वेस्ट है, निवेदन है कि आप स्वीकार कर लो कि आपने जो चुनाव प्रचार में कहा था कि 100 दिन में काला धन लाएंगे वो गलत था, आप स्वीकार कर लो, हम अपनी बात वापस लेते हैं।
हमने जो, देखो संजय भाई, आप, आप संजय भाई, संजय भाई, आप ये स्वीकार करो, आप सत्य दिखने में आप अक्षम हो रहे हो, आपको अभी भी धुंधला दिख रहा है, ये आप स्वीकार कर लो।
अरे कैसे? सच तो मैं बता रहा हूं, सच तो दिखा रहा हूं आपको।
देखो आप, आप अगर, अगर आप तीन साल एक कदम पे, आप तीन साल फाइल, एक, एक, एक
अच्छा ये 3 साल पे,
ऐसा है,
मिनट, एक मिनट, एक
एक सेकंड, एक
ऐसा है
आप तीन साल उस फाइल के ऊपर
सेकंड, एक सेकंड,
प्रधान जी, प्रधान प्रधान
बैठे रहे, आप हम आते ही निर्णय किया, आप कह रहे हो
अच्छा एक मिनट जरा मैं
जी,
कि हम
एक और, एक और,
एक मिनट, एक
गुमराह कर रहे हैं।
एक और चीज बोल दूं। अच्छा 3 साल, अंजना जी एक मिनट, अंजना जी एक मिनट, एक
एक सच इतनी आसानी से नहीं मिलता संजय जी, टीवी डिबेट पे बैठ के सच मिल
हाँ,
मिनट, अंजना जी एक मिनट, एक मिनट मैं बोल देता हूं।
जाता तो सब खोज लेते।
ये बार बार अपनी, ये भारतीय जनता पार्टी के सभी साथियों में एक नया ट्रेंड देख रहा हूं, अपनी नाकामयाबियों को, अपनी गलतियों को छुपाने के लिए ये यूपीए की सरकार को याद दिलाते कि आपने ये नहीं किया तो हम क्यों करें।
आगे बढ़ते हैं। हाँ
साहब हमने नहीं किया तभी तो आज हम डरावना सपना देख के यहां बैठे हैं, और आपको करना है तभी तो लोगों ने आपको सत्ता दी।
चलिए, अब उस एक सच्चाई तो वो स्वीकार कर रहे हैं, एक सच्चाई तो वो स्वीकार कर रहे हैं।
तो आप, आप अब बार-बार अपनी गलतियों के लिए यूपीए सरकार को दोष देकर नहीं बच सकते, ये मेरा आपसे नम्रतापूर्वक निवेदन है।
अब जल्दी से फिर अगले विषय पर।
देखिए, आप एक विषय को जोर से कह के असत्य को सत्य में अब धैर्य रखिए, असत्य को सत्य में परिवर्तन नहीं कर सकते। हमने पहला कदम किया, जो विधि सम्मत था, सुप्रीम कोर्ट मॉनिटर्ड एसआईटी हमने गठन किया, यह हमारी प्रतिबद्धता थी, उसको हमने करके दिखाया।
उसी तरह अभी जो उपचुनाव हुए, चाहे वो उत्तराखंड के हों चाहे दूसरे राज्यों में हो, तो जो उसका परिणाम आया, उसका जो रिजल्ट आया, वो इस बात का संकेत है कि जो सौ दिन के जो आपके कारनामे हैं उससे देश की जनता संतुष्ट नहीं है।
हम्म,
जो आपने वादा किया था उस पूरा, उसको पूरा नहीं किया आपने।
मैं तारिक साहब आपसे भी पूछूंगी कि विकल्प क्या है फिर इस देश के सामने। राहुल गांधी को क्या आप लोग भी स्वीकार करने को तैयार हैं?
क्या मैं उसको उत्तर दे दूं अंजना जी? उसकी ये प्रश्न मेरे, मेरे ऊपर था, मैं उसको उत्तर देना चाहूंगा।
देखिए, विकल्प, विकल्प तो विकल्प
वो उसका जवाब देना। अब आपने कुरेद दिया, कारनामा कह दिया, वो जवाब देंगे। दीजिए।
हाँ,
देखिए, उपचुनाव की नतीजा देश की मिजाज नहीं है। मैं निश्चित रूप में जिस प्रकार के उपचुनाव की जो नतीजा है हमारी पार्टी के लिए संतोषजनक फैसला नहीं है, उसकी हम निश्चित उसकी जवाबदेही लेते उसकी चिंता कर रहे हैं। लेकिन दो और तथ्य मैं आपके सामने बताता हूं। देश की दो प्रमुख मीडिया हाउस, एक इंडिया टुडे Aaj Tak वाले और एक आज टाइम्स ऑफ इंडिया ने अपने दो विस्तारित जनमत को प्रतिफलित किया है। उसमें क्या दिखाती है, लगभग 55 से 60 प्रतिशत लोग नरेंद्र modi जी के नेतृत्व को स्वीकार करते हैं, उनको पसंद करते हैं।
इसी से विकल्प पर आ जाते हैं, इसी से विकल्प पर आ जाते हैं।
यह भी एक तथ्य, ये राष्ट्रीय स्तर की तथ्य भी है।
राहुल गांधी का नेतृत्व आपको स्वीकार है NCP को?
देखिए ऐसा है, विकल्प तो जनता बनाती है। भारत नरेंद्र नहीं, नरेंद्र नरेंद्र ए, नर, वो समय बताएगा, समय जब आएगा तो खुद विकल्प तैयार हो जाएगा।
पर नेता भी तो होगा, चेहरा भी तो होगा। इसको काल्पनिक बात मत बनाइए, आप जवाब दीजिए।
नरेंद्र modi जी एक साल पहले तक कोई देश के प्रधानमंत्री बनेंगे कोई सोच नहीं रहा था, लेकिन विकल्प बने वो, चूँकि लोगों को कांग्रेस या यूपीए से जो नाराज़गी थी वो कहीं ना कहीं उसको जाहिर करना था।
राहुल गांधी का नेतृत्व आपको स्वीकार है,
अब ये समय आएगा तो उस, उस पर तय करेंगे हम लोग कि उस वक्त
नहीं, एक मिनट, आप राहुल गांधी जी के नेतृत्व पर बार-बार विशेष रुचि लेके सवाल पूछ रही हैं।
किसी को नेतृत्व, हाँ।
अभी तो देश ने नरेंद्र modi को नेतृत्व सौंपा है, पांच साल तो नरेंद्र modi के नेतृत्व की व्याख्या होगी, मूल्यांकन होगा, उसके बाद हम तय करेंगे कौन नेतृत्व करेगा।
लेकिन लेकिन एक मज, मजबूत विपक्ष भी तो चाहिए इस देश को।
वो आएगा ना विपक्ष। आपके अभी तो अभी आपको ये कमजोर विपक्ष दिख रहा है यहाँ पे।
जिस तरह का कमजोर विपक्ष इस वक्त है, अब आप हाथ मिलाइए फिर तीनों तीनों
हमारे जो सवाल हैं, हमारे सवाल ये
हम लोग
हाथ मिलाइए।
कमजोर दिख रहा है आपको। <laughs>
अब आप देखिए कि कांग्रेस की ऐसी हालत हुई है इतिहास में पिछले वर्षों में, जैसी अभी हालत है,
ठीक है ना, होता है ना,
देखिए
ऐसी
होता है ना।
ऐसा है,
चुनाव लड़ेंगे, जो जो घोड़े पे चढ़ता है वही गिरता है।
स्थिति हुई है तो कोई वजह होगी।
चुनाव लड़ेंगे तो हारेंगे या जीतेंगे, लेकिन हार गए मतलब घर बैठ गए
कांग्रेस के इतिहास, कांग्रेस
लेकिन किसके
ऐसा नहीं हो सकता।
ऐसा है
हाथ में घोड़े का लगाम दिया है उस पर नहीं सोचेंगे, वो बहस से परे है,
नहीं, बिल्कुल लगाम हम संभालेंगे ना, हम फिर से
अंजना जी,
वो आलोचना के परे है।
लगाम संभालेंगे। वही राहुल गांधी लगाम संभालेंगे और फिर से इस देश का नेतृत्व करके दिखाएंगे।
ये मैं उनसे सुनना चाहती हूँ, क्या NCP इसके लिए तैयार है? क्या त्यागी जी इसके लिए तैयार होंगे?
देखिए अंजना जी, देखिए अंजना जी, ऐसा है कि समय सब कुछ निर्धारित करता है। हम ये मत समझिए कि हम ये जो विपक्ष है कमज़ोर है। हम लोगों ने वो दिन भी देखे हैं जब भारतीय जनता पार्टी के मात्र दो सांसद जीत कर आए थे।
पहली परीक्षा पास करने के लिए लव जिहाद, हिंदू मुख्यमंत्री, ये सब उसी के लिए हो रहा है क्या सौ दिनों में?
देखिए, ये आपकी मुहावरा है, ये आपकी शब्दावली है, मैं उस शब्दावली पे नहीं जाना चाहता हूं। हमारी राजनीति का अंदर न स्पष्ट है। प्रधानमंत्री जी ने सरकार बनाने के लिए जब पहली बार मीटिंग बुलाई, जब पहली बार वहां संयुक्त लोकसभा और राज्यसभा सदस्यों की मीटिंग हुई, उन्होंने समर्पित किया, मेरे सरकार इस देश की गरीबों के लिए समर्पित है।
सरकार और पार्टी दो अलग-अलग ढंग से काम कर रही है। नरेंद्र modi जी हर उनको, उनके लिए एक शब्द किसी ने इस्तेमाल किया कि ये कंट्रोल फ्रिक हैं, हर व्यक्ति को हर मामले को कंट्रोल करते हैं। मंत्री का पीए कौन होगा ये भी वो तय करते हैं। और ऐसे में उनके पार्टी के लीडर, कभी आरएसएस के लोग सुबह शाम एक वोटों को पोलराइज करने के दृष्टिकोण से नई नई शब्दावली लेके आते हैं, घिसा पिटा विचार लेके आते हैं और नरेंद्र मोदी जी चुपचाप बैठे हैं।
आपका भी हुआ था?
आप कहें कि साहब हमारी सरकार ऐसा नहीं चाहती, लेकिन आरएसएस ऐसा चाहता है, BJP ऐसा चाहती है। अचानक BJP की सरकार बनने के बाद उत्तर प्रदेश में 600 जगह पे दंगे होते हैं और खासकर उन इलाकों में जरूर दंगे होते हैं जहां बाई इलेक्शन होना है, और आप कहते हैं हमारे, हमारा कोई लेना देना नहीं इस विषय से। तो आप क्या कह रहे हैं कि BJP से आपका कोई लेना देना नहीं, सरकार या BJP अलग थलग हो गई है?
एक अंतिम, एक अंतिम जवाब इसका,
ये मैं अगर आपको मेरे को समय थोड़ा दीजिए, दो विषय उन्होंने उठाया।
वो पीएस वाला भी बता दीजिएगा, आपका पीएस।
नहीं नहीं, दो विषय उन्होंने उठाया, दो विषय उन्होंने उठाया।
हम्म,
उन्होंने कहा कंट्रोल फ्रीक। अभी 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 पिछले तीन चार महीने में देश की जनता के सामने, समाज के सामने तीन किताब आई है। पिछले सरकार की माननीय प्रधानमंत्री जी की जो, फिर आप, आप, आप एक, इतना एक तरफा सोचना चाहते हो, आप आलोचना भी सहन करने के मूड में नहीं हो संजय भाई।
फिर आप यूपीए में चले गए, आप अपनी बात बताओ। हम तो 10 साल सह चुके हैं, हमें तो
संजय भाई थोड़ा आप सुनो तो सही, आप, आप, आप थोड़ा आलोचना भी सुनना अभ्यास करो, आप अभ्यास करो, आप, आप पहले थोड़ा सत्य को सुनने की अभ्यास करो।
नहीं, हम तो 10 साल आलोचना सहे। अब आप अपना अभ्यास बताइए
आपकी सरकार के सामने कंट्रोल ही था, किसके हाथ में था, तीनों किताब में स्पष्ट है। बाकी आपने दंगे के बारे में बात कहा, आपने, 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 आपने नहीं, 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 चलो आप जिसको मन का ना कुछ, कुछ आपके मन में कुछ डरावनी सपने अभी भी उतर नहीं रहा है, इसलिए आप उस शब्द पे जा रहे हो।
न, वो मान लिया, आप अपने कंट्रोल के बारे में बताइए ना।
कंट्रोल किसके हाथ में है, तीनों किताब में स्पष्ट है। बाकी आपने भी कहा कि दंगे के बारे में आपकी युवराज साहब ने एक प्रश्न, एक हवा खड़ा किया, वेल पे चले गए कि देश की स्थिति के बारे में चर्चा होनी चाहिए। हमने चर्चा के लिए तैयार हुआ, लोकसभा में चर्चा के लिए हम तैयार होंगे। क्या आपकी युवराज चर्चा के लिए तैयार हुए? चर्चा में अपना पार्टिसिपेशन रखा, पार्लियामेंट छोड़ के भागे।
अरे
आप सिर्फ आपको क्या आता है, थूको और भाग जाओ। आप चर्चा के लिए तैयार हो क्या?
मतलब अच्छा,
आपकी पार्टी की तथाकथित नेता युवराज लोकसभा में चर्चा में पार्टिसिपेट करके सरकार को कटघरे में खड़ा किया क्या?
ये ये।
अच्छा, पूरे देश
कोई तथ्य ही नहीं है, कोई आधार ही नहीं है, मन गढ़न बात कहते हो।
सहारनपुर में 10 दिन में एसोचैम की रिपोर्ट है, 244 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ, पूरा वुडन फर्नीचर का इंडस्ट्री खत्म हो गया।
किसी का सहारनपुर है, किसी का मुजफ्फरनगर है, किसी का मेरठ है।
तो डेवलपमेंट कैसे होगा?
दंगा इनका, उसका, आपका, मेरा, इस पर बहस ना अटक जाए।
सवाल डेवलपमेंट का है।
चुनाव की बहस शुरू हुई थी और कहां पर अटक गई।